हेलो एवरीवन, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग क्लास नाइन्थ एक्सरसाइज 1.1 का प्रश्न क्रमांक दूसरा पढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले प्रश्न को पढ़ेंगे। तीन व चार के बीच छह परिमेय संख्या एक ज्ञात कीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हम प्रश्न क्रमांक पहले के ही सॉल्व करेंगे। तो आप लोग लिख लेना, तीन व चार के बीच छह परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए छः प्लस वन बराबर सात, ठीक है, यहाँ पर कर लेंगे सात। तो देखिए, कहने का मतलब ये है कि जहाँ पर चूंकि छः परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए बोल रहा है ना, तो आपको वन प्लस करके सात कर लेना पड़ेगा। यदि पाँच बोलता है तो पाँच में आप एक जोड़ लेंगे, ठीक है, तो इतना तो आप कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, यहाँ पर लिखा है तीन, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि तीन के बटे में कुछ नहीं है, तो आप यहाँ वन कर सकते हैं, चूँकि मन में परिवर्तन नहीं होगा। और दूसरा संख्या देखिए चार है, चार के बटे में भी आप वन कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर चूंकि तीन बटे तीन बटे एक है, अब देखिए अंश में आपको सात और हर में भी सात का गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि छः में एक जोड़ने पर सात आया है, ठीक है, तो छः में एक जोड़ने पर सात आया, तो इसी सात को अंश और हर दोनों में गुणा करना पड़ेगा, ठीक है। उसी तरह से आप यहाँ पर चार बटे एक में भी अंश और हर में सात का गुणा कर देना, ठीक है। अब देखिए, जब दो परिमेय संख्याओं के बीच गुणे का चिन्ह होना, तो अंश का गुणा अंश में और हर का गुणा हर में करेंगे, और सात चौक अट्ठाईस, सात इक्कम सात हो गया, ठीक है। अब यहाँ पास देखिए हम लिख लेते हैं, अतः चूंकि संख्या क्या थी हमारी चार और तीन और चार है, तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्या, छह परिमेय, क्योंकि देखिए इक्कीस के बाद बाईस, इक्कीस के बाद बाईस होगा, बाईस के बाद तेईस बटे सात, तेईस बटे सात, और इसके बाद हो जाएगा चौबीस बटे सात, पच्चीस बटे सात, छब्बीस बटे सात, और ये हो जाएगा सत्ताईस बटे सात। एक दो तीन चार पाँच छः, चूँकि छः परिमेय संख्या बोला गया था और छः परिमेय संख्या। देखिए सेम उसी तरह से दूसरा नंबर भी करेंगे, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच पाँच परिमेय संख्या निकालना पड़ेगा। तो पहले आप इस भिन्न को लिख लें और दूसरा हो जाएगा चार बटे पाँच। अब यहाँ पास देखेंगे कि आप अंश देखिए, चूंकि पाँच बोला है परिमेय संख्या निकालने के लिए, तो आप अंश और हर दोनों में छः का ही गुणा करेंगे। अब यहाँ पर पाँच बटे चार, तो अंश में भी छः का गुणा और हर में भी छः का गुणा करेंगे, ठीक है। अब देखिए, जब दो परिमेय संख्याओं के बीच गुणे का चिन्ह हो तो अंश का गुणा अंश में, हर का गुणा हर में करेंगे। तो ये, ये हो जाएगा छह त्रिका अठारह और ये हो जाएगा छप्पन चा तीस, ठीक है। और देखिए उसी तरह से ये भी तो गुणे का चिन्ह है, तो अंश का गुणा अंश में, तो ये हो जाएगा छः चौको चौबीस और ये हो जाएगा छः पंचा तीस। देखिए अब इसका हर देखो सेम हो गया ना। अब अंश पर ध्यान दीजिए, चूँकि अठारह है, अब यहाँ पर लिख भी लें कि तीन, अब यहाँ पर लिख भी लें कि तीन बटे पाँच और चूँकि अब यहाँ से आंसर आ जाएगा कि बीच कितने पाँच है ना, लिख लेंगे पाँच परिमेय संख्या, पाँच परिमेय संख्याएं। पाँच परिमेय संख्या कौन कौन से होंगे, चूँकि देखिए अठारह है ना, तो अठारह के बाद क्या होगा, अठारह के बाद उन्नीस बटे तीस, फिर उन्नीस के बाद बीस बटे तीस, इक्कीस बटे तीस, बाईस बटे तीस और ये हो जाएगा तेईस बटे तेईस बटे तीस। लेकिन ध्यान दीजिए आप अठारह और चौबीस को नहीं लिखेंगे क्योंकि इनके बीच बोला गया परिमेय संख्या, ये आपका एग्जैक्ट आंसर होगा। Thank you.